Good morning dear students. Students, हम जो मैथ का चैप्टर कर रहे हैं the ways to multiply and divide, तो उसमें आज हम क्वेश्चन करेंगे Zamrooda's story. तो ज़मरूदा की कहानी क्या है? To help farmers the state government gave cows. किसानों को मदद करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट जो है, जो राज्य की सरकार है, उन्होंने किसानों को गायें दी। Zamrooda also got a cow. तो ज़मरूदा जो थी उसको भी एक गाय मिली। The cost of the cow was rupees seventeen thousand five hundred. तो जो गाय की कीमत थी वो थी सत्रह हज़ार रुपये और सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। She has to pay rupees five thousand five hundred. और जो ज़मरूदा थी उसको सिर्फ पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये देने थे। And the government spend the rest of the money. तो ये गवर्नमेंट ने स्कीम निकाली थी जिसमें कि जिसको काउ मिलती, जो काउ खरीदता उसको सिर्फ पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये देने थे और बाकी को, बाकी का जो पैसा था वो, वो गवर्नमेंट खुद दे देती। तो अब क्वेश्चन है how much did the government spend on the cow. तो एक गाय पे गवर्नमेंट ने कितना खर्चा लगाया, उसने कितना स्पेंड किया। अगर, जिन्होंने गाय ली, अगर ज़मरूदा ने पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये दिए तो गवर्नमेंट ने कितना पैसा दिया। और ऐसे ही अगर नौ लोगों ने ये गाय खरीदी तो टोटल कितने लोगों ने, टोटल गवर्नमेंट ने कितना पैसा दिया। नौ, नौ लोगों ने अगर ये गाय खरीदी तो लोग, गवर्नमेंट ने कितना पैसा दिया। But Zamrooda was not happy. लेकिन ज़मरूदा जो थी वो खुश नहीं थी। She had to spend rupees eighty five every day. उसको एटी फाइव रुपीज़ हर रोज़ खर्च करने पड़ते थे काउ को, गाय के ऊपर, उसको खाना वाना सारा कुछ जो उसका, खर्चा था गाय का खाने का उसको और उसको देखभाल करने का, तो वो उसका एटी फाइव रुपीज़ एक दिन में आता था। She made some money by selling the milk. उसने कुछ पैसा तो बनाया दूध बेच के, but still she wanted to sell the cow. लेकिन तब भी वो गाय को बेचना चाहती थी। तो अब इसके आगे क्या हुआ ये हम बाद में करेंगे, पहले हम फाइंड आउट करते हैं ये दो चीज़ें। How much did the government spend on the cow. एक तो एक गाय पे गवर्नमेंट ने कितना पैसा लगाया और नौ लोगों ने अगर ये गाय खरीदी तो गवर्नमेंट का कितना पैसा खर्चा हुआ। ठीक है, उसके बाद फिर आगे वाला हिस्सा हम करेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे कि ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, तो हम सबसे पहले total cost of the cow is equal to rupees seventeen thousand five hundred, ठीक है, जो दिया गया है। Zamrooda has to pay money five thousand five hundred. Zamrooda को पैसा पे करना था five thousand five hundred. Therefore government spend on the cow. तो गवर्नमेंट ने कितना पैसा खर्च किया काउ पे, तो वो करेंगे हम, वो जो टोटल पैसा है, जो गाय की कीमत है टोटल, उसमें से और जो जमरूदा ने पैसा दिया वो हम माइनस करेंगे। वो हो गया zero zero five minus five zero, seven minus five two one, ऐसे आएगा, यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो वन, तो twelve thousand five, twelve thousand rupees. तो गवर्नमेंट ने कितना पैसा दिया? Is equal to rupees twelve thousand. ठीक है, गवर्नमेंट ने ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ पे किए एक गाय पे। अच्छा, number of people from her village who got cow is equal to nine, नौ लोगों को उसके गांव से गाय मिली। ठीक है, therefore government spend in all, तो सारा गवर्नमेंट ने कितना पैसा दिया, तो हम ट्वेल्व थाउजेंड को multiply करेंगे नाइन से, क्योंकि एक गाय में गवर्नमेंट ने पैसे दिए बारह हज़ार, तो नौ गायों में कितने दिए होंगे? Nine zero zero nine zero zero nine zero zero nine two ज़ा नाइन टू ज़ा एटीन, एट का वन आ गया कैरी, नाइन वन ज़ा नाइन वन टेन, तो हो गए unit one tens hundred thousand ten thousand lakh, one lakh eight thousand rupees. ठीक है, which is equal to rupees one lakh eight thousand. ठीक है, तो गवर्नमेंट ने इतना पैसा स्पेंड किया। अब हमने पढ़ा, फिर उसके बाद जो हमने पढ़ा वो ये सिचुएशन थी कि जो जमरूदा है उसको एटी फाइव रुपीज़ हर दिन खर्च करने पड़ते थे गाय पे। उसने कुछ पैसा तो बनाया था गाय के दूध को बेचकर, लेकिन तब भी वो गाय को बेचना चाहती थी। अब सवाल है, जमरूदा एक दिन में एटी फाइव रुपीज़ स्पेंड करती थी गाय पे, ठीक है, तो how much she will spend in one month, तो एक महीने में उसको कितना खर्चा आता था? तो अगर वो एक दिन में money spend in a day by Zamrooda is equal to rupees eighty five, तो एक दिन में मन जो जमरूदा पैसा लगाती थी गाय पे वो था rupees eighty five. Total money spend in one month is equal to गया थर्टी इंटू एटी फाइव, है ना, वो हो गया five zero zero five three ज़ा फिफ्टीन। अब हो गया एट से eight zero zero eight three ज़ा twenty four, zero five four plus one five two, तो कितना स्पेंड करती थी is equal to rupees two thousand five hundred fifty. तो इतना पैसा वो एक महीने में गाय पे खर्चा करती थी। अब अब आगे की बात क्या है? आगे की बात है the cow gives eight litres of milk every day. जो गाय तो दूध देती थी वो आठ लीटर दूध वो एक दिन में देती थी। How much will it give in one month? एक महीने में कितना देगी? Milk given by the cow in one day is equal to 8 liters. Total milk given by the cow in one month is equal to 30 into 8. 8 0 0 8 3 0 24. हो गए। एक महीने में वो 240 लीटर्स दूध देती थी, ठीक है, which is equal to 240 litres, ठीक है। अब उसके बाद क्या मसला है? उसके बाद मसला है कि भाई if the milk is sold at rupees nine, अगर वो दूध नौ रुपये एक लीटर के हिसाब से बेचा जाता है, how much money will Zamrooda make in one month? तो एक महीने में जमरूदा कितना पैसा कमाएगी? फिर so the money spent on keeping the cow was rupees, तो गाय को पालने में उसको कितना एक महीने में कितना खर्चा आया? Money earn by selling the milk rupees, और जो पैसा दूध बेचने से आया वो कितना आया? Which is more, ज़्यादा कौन सा, स्पेंड ऑन काउ और मनी अर्न फ्रॉम it? गाय पे ज़्यादा खर्चा होता था या दूध बेचने में, दूध को बेच के जो पैसा आता था वो ज़्यादा था? तो कितना कित, अगर इसमें डिफरेंस कितनी थी, मतलब ज़्यादा खर्चा किसका आता था और डिफरेंस कितनी थी? Explain why she wanted to sell the cow. तो अब ये बताइए कि वो गाय को, ये अब हमें बताइए कि गाय को वो क्यों बेचना चाहती थी। तो अब है, अब हमें पता चला कि भाई एक महीने में गाय जो दूध देती थी वो 240 लीटर देती थी। एक लीटर दूध की कीमत नौ रुपये है, तो अगर एक लीटर दूध की कीमत नौ रुपये है तो आठ लीटर की कितनी होगी? वो हो गया nine into eight, eight nine ज़ा, एट नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, सेवेंटी टू, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू रुपीज़ एक दिन में आते थे, रुपीज़ सेवेंटी टू। अच्छा, money earn by the milk in one month, तो एक महीने में हमने उससे कितना कमाया? तो हो गया seventy two multiply by thirty, क्योंकि एक महीना थर्टी डेज का होता है, हो गया zero two zero zero seven zero, three to ज़ा सिक्स, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन।
Zero six one two तो वो हो गया rupees two thousand one hundred sixty. ठीक है? तो दूध से हम एक महीने में कितना कमाते थे? दो हज़ार एक सौ साठ। और पैसा कितना खर्च होता था गाय पे? दो हज़ार पाँच सौ पचास। तो money spent on keeping the cow is equal to rupees जो हमने अभी निकाला, कितना निकाला? Money spent in one month on cow is equal to two thousand five hundred fifty. तो हो गया टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड फिफ्टी। ठीक है? Money earn by selling the milk is equal to rupees two thousand one hundred sixty. ठीक है? अब which is more, तो which is more है ना, तो money spent on cow is more than the money earned by selling the milk, है ना। दूध को बेचने से, जो दूध को बेचने से पैसा मिलता था वो कम था और जो गाय का खर्चा था वो ज़्यादा था। अब है कितना ज़्यादा था, खर्चा कितना आता था, तो हम करेंगे money spent on cow minus money earned by selling milk, तो वो हो गया two thousand five hundred fifty minus two thousand one hundred sixty. ये पैसा वो है जो काउ पे लगा लगाया हमने, Zamrooda ने, और ये पैसा वो है जो मनी को बेच, दूध को बेचने से मनी उसने कमाया, पैसा कमाया। तो अब वही हमें पता चलेगा कि कितना हमने, हमें कितना, उसमें कितना डिफरेंस है। हम ज़्यादा जो लगाते थे और जो हम पैसा कमाते थे उससे, तो उसमें कितना डिफरेंस है। तो ज़ीरो इसने इसको वन दिया, ठीक है? तो फिफ्टीन में six six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen आ गया। नाइन यहाँ पर बचा four four minus one three यहाँ पर टू माइनस टू ज़ीरो तो तो जो यहाँ पर हमें क्वेश्चन है how much therefore rupees three ninety was more more spent on the cow. अच्छा explain why she wanted to sell the cow. अब है she wanted to sell the cow because she spent more than she earned. ठीक है बच्चों, तो ये है इसका, ये हमने ये जो ये Zamrooda's story है तो ये ऐसे ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। ऐसे हमें पता चला कि हमने कितना पैसा, ज़मरूदा ने कितना पैसा लगाया और कितना पैसा उसने कमाया। तो जो उसने पैसा उस पर लगाया था गाय पे वो ज़्यादा है और पैसा जो उसने दूध बेचकर कमाया वो कम था, तो उसका खर्चा ही ज़्यादा बैठता था और कमाती वो कम थी। ठीक है, इसलिए वो गाय को बेचना चाहती थी। तो अब इसके वाले, इसके आगे वाले जो क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए bye, take care, stay home, stay safe.